चलिए जी, आज मैं आपको लोकी की कहानी सुनाता हूँ। वह जोटनहाइम में फ्रॉस्ट जांट राजा लॉफे के पुत्र के रूप में पैदा हुआ था। वह फ्रॉस्ट जांट के लिए बहुत छोटा और कमजोर था, इसलिए उसके पिता ने उसे एक मंदिर में मरने के लिए छोड़ दिया था। लेकिन नौ सौ पैंसठ ईसा पूर्व में किंग ओडिन ने उसे खोज निकाला और अपने साथ ले गए। ओडिन ने कुछ जादू टोने से लोकी का रूप बदल दिया ताकि वह एक आसगार्डियन लगता हो और उसे अपने बेटे थोर और अपनी पत्नी फ्रिगा के साथ बड़ा किया। लेकिन लोकी हमेशा महसूस करता था कि वह थोर की छाया में जीवन बिता रहा है। उसे थोर के राजा बनने की ईर्ष्या होती थी। लोकी खुद राजा बनना चाहता था।